नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों फरवरी का टॉप थ्री वैकेंसी हम लेके आ गए हैं, जो फॉर्म भराना स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों संपूर्ण डिटेल्स बताएंगे और आपको जरूर फॉर्म अप्लाई करना चाहिए। दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन तीनों स्तर पर वैकेंसियां हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो पहला वैकेंसी है ना, ssc selection post 11 की वैकेंसी है। इसमें 2000 से ज्यादा पोस्ट है। दसवीं, बारहवीं और ग्रेजुएशन तीनों स्तर पर इसमें वैकेंसियां रहती है दोस्तों, ठीक है। अब देखो दोस्तों, इसमें 18 से 30 साल एज वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी का 3 साल और एससी एसटी का 5 साल का छूट मिलता है। अप्लाई कब से होगा वो भी मैं बता देता हूँ। 24 फरवरी से फॉर्म भराना स्टार्ट होने वाला है, 24 फरवरी से, और लास्ट डेट 17 मार्च तक रहने वाला है। फी और कितना लगता लगता है दोस्तों, तो 100 रुपये लगता है। बाकी एससी एसटी है तो 0 रुपये। सिलेक्शन पोस्ट क्या होता है दोस्तों, एसएससी के अलग अलग विभागों में कंबाइन करके एक वैकेंसी निकलती है, जिसमें एमटीएस का पोस्ट होता है, इसके अलावा दोस्तों सीएचएसएल का पोस्ट होता है, डीयू का पोस्ट होता है, बहुत सारा पोस्ट इसमें इंक्लूड होता है। जितना भी विभाग है ना सरकारी, सबको एक बार दोस्तों जोड़ के एसएससी अपना वैकेंसी निकालता है। वही दोस्तों समझ लो आसान भाषा में। इसमें हंड्रेड क्वेश्चन, टू हंड्रेड मार्क्स, एक घंटे का समय, दो गलती अगर करते हो ना तो निगेटिव मार्किंग की बात करते हैं, एक नंबर आपका कट जाएगा। इंग्लिश से 25 क्वेश्चन, मैथ से 25, जीके जीएस से आपका 25 क्वेश्चन, बाकी रीजनिंग से 25 क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। ये दोस्तों ssc selection post 24 तारीख से फॉर्म आपका भरना स्टार्ट होने वाला है। चलिए दूसरा जो वैकेंसी है, फॉर्म इसका ऑलरेडी स्टार्ट है। ये वैकेंसी है आसाम राइफल में आपका वैकेंसी है, आसाम राइफल का वैकेंसी है। टोटल 617 पोस्ट वैकेंसियां हैं दोस्तों। क्वालिफिकेशन 10वीं पास और दोस्तों 10वीं प्लस आईटीआई पास पर भी वैकेंसी है, दोनों पोस्ट वैकेंसी है इसमें, ठीक है। देखिए 18 साल मिनिमम एज और मैक्सिमम दोस्तों अलग अलग पोस्ट का अलग अलग एज है, ठीक है। जैसे ओबीसी के 3 साल और एससी एसटी का 5 साल का छूट है। इसमें दोस्तों कुक का पोस्ट है, अलग अलग ट्रेड से रिलेटेड, मतलब ट्रेड्समैन का आपका वैकेंसी है। ये आसाम राइफल ट्रेड्समैन की ये वैकेंसी है, ये ध्यान रखिएगा। देखिए इसमें पैसा लगेगा, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का दो सौ रुपये लगेगा अगर आप भरते हो ग्रुप बी पोस्ट के लिए। ग्रुप बी में पोस्ट आता है एक आपका जो सो रिलीजियस टीचर है और ब्रिज एंड रोड ऑपरेटर का। बाकी जितना भी पोस्ट है इसमें, इसका डिटेल्स में वीडियो हम ऑलरेडी बना रखे हैं, अगर वो वीडियो नहीं देखा है ना तो यहाँ पर आई बटन पर लिंक दे देंगे, देख लीजिएगा। बाकी जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस का सौ रुपये लगेगा। मैं इसलिए वीडियो बना के बता रहा हूँ आपको ताकि दोस्तों को क्या होता है ना, कुछ बच्चे पूछते हैं कि सर कौन कौन सी वैकेंसी आई हुई है बता दीजिए। तो इसलिए मैंने दोस्तों एक नया श्रृंखला स्टार्ट किया है। उस महीने का जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो वैकेंसी है ना, जो आप लोग मिस कर जाते हो, बहुत सारे बच्चों को पता नहीं होता कौन सी वैकेंसी चल रही है, तो उसका हर महीना वीडियो आएगा। तो आपको अप्लाई करना है आसाम राइफल में ये वाला अप्लाई ऑलरेडी सत्रह आपका सत्रह फरवरी से स्टार्ट है, उन्नीस मार्च तक फॉर्म भरे जाएंगे।
सिलेबस में 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स, दो घंटे का समय है, निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होता है, ठीक है, निगेटिव मार्किंग नहीं होता है। जीके से दोस्तों आपका 25 क्वेश्चन, मैथ से भी 25, रीजनिंग से भी 25 और दोस्तों इंग्लिश से 25, यानी चारों सब्जेक्ट मिला के 25 25 25 25 क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, ठीक है। हर एक सब्जेक्ट से 25 क्वेश्चन, निगेटिव मार्किंग नहीं होता है, 100 क्वेश्चन पूछा जाता है, एक क्वेश्चन एक नंबर का, और दोस्तों दो घंटे का आपका समय मिलता है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये दोस्तों आसाम राइफल का सिलेबस देख लिया।
ये तो दोस्तों आपने आसाम राइफल का सिलेबस देख लिया। अब इसकी तैयारी के बारे में आप लोग पूछ रहे थे ना सर हम किस बुक से तैयारी करें, तो इसके लिए बेस्ट बुक आता है दोस्तों एसके पब्लिकेशन, यानी श्री कृष्ण पब्लिकेशन का। ये जो बुक आप देख रहे हो ना, ये आसाम राइफल और टेक्निकल और ट्रेड्समैन के लिए दोस्तों न्यूनतम पैटर्न पर आधारित प्रैक्टिस सेट है। इसमें बीस आपको प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा। प्रैक्टिस सेट ले लेना है ताकि आपको आइडिया मिले किस प्रकार का प्रश्न पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। साथ में इनका संपूर्ण स्टडी गाइड भी आता है श्री कृष्ण पब्लिकेशन का, न्यूनतम पैटर्न पर यह भी आधारित है, तो ये भी दोस्तों आप लोगों को ले लेना है। साथ में अगर आप इंग्लिश मीडियम में तैयारी करते हैं तो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए भी है, तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहां से खरीदने का ऑनलाइन लिंक मिल जाएगा, वहां से खरीद सकते हैं, या नजदीकी दुकान से ले लीजिएगा। एसके पब्लिकेशन, श्री कृष्ण पब्लिकेशन, ध्यान रखिएगा।
अब देखो दोस्तों आगे बढ़ते हैं, और जो सबसे इंपॉर्टेंट वैकेंसी है ना, इंडियन आर्मी अग्निवीर परियोजना के तहत दोस्तों वैकेंसी निकल के आ रही है, रैली भर्ती। अब इसमें दोस्तों टोटल अगर हम पोस्ट की बात करें ना, इस साल की दोस्तों सबसे बड़ा वैकेंसी है, चालीस हजार प्लस वैकेंसियां हैं ऑल ओवर इंडिया मिला के, ठीक है। इसमें दोस्तों देखो क्या क्या पोस्ट है। एक तो दोस्तों जीडी का है, टेक्निकल पोस्ट है, क्लर्क है, स्टोर कीपर है, ट्रेड्समैन, अलग अलग दोस्तों पोस्ट पे वैकेंसी है। आर्मी अग्निवीर ये दोस्तों आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब इसमें चेंजिंग ये हो गया है ना, चेंजिंग बहुत बड़ा चेंजिंग है। पहले इसमें क्या होता था, रैली होता था, चार सौ बच्चों का बैच बनता था, बहुत मारामारी होता था, आपको भी पता होना चाहिए बात, अगर जानकारी नहीं है तो जिनको जानकारी है तो उनको तो पता है ही। अब पहले इसमें एग्जाम कर दिया गया है। अब एग्जाम करने से फायदा ये होगा ना तो भैया जितना भी रैली में मारामारी था, भीड़ होता था, अब सब खत्म। पहले एग्जाम पास करेगा बच्चा, उसके बाद सीमित बच्चा रैली में जाएगा। तो ये बहुत बड़ा चेंजिंग है और बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है पढ़ने वाले बच्चों का। जो बच्चा पढ़ने वाला, पढ़ने में तेज है, रनिंग नहीं हो पाता था, उसके लिए तो बहुत सुनहरा मौका है, क्योंकि दोस्तों सभी को समान मौका मिलेगा और रैली में पहले की तरह मारामारी नहीं होने वाला। ये ध्यान रखिएगा, जरूर आपको अप्लाई करना चाहिए। चालीस हज़ार पोस्ट पर वैकेंसियां हैं। इसमें देखो सबसे पहले जीडी का दसवीं में पैंतालीस परसेंट मार्क्स है और सभी सब्जेक्ट को मिलाकर तैंतीस परसेंट, मतलब तैंतीस से कम किसी में नहीं होना चाहिए, अप्लाई कर सकते हो। तो क्या कोई ज़्यादा मांग रहा है, पैंतालीस परसेंट दसवीं में है, भरो, ठीक है। अब देखो इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर टेक्निकल का पोस्ट है। टेक्निकल पोस्ट में अगर बात करें ना, टेन प्लस टू फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ और इंग्लिश होना चाहिए पचास परसेंट चारों को, बाकी चालीस परसेंट हर एक सब्जेक्ट में होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए। तो टेक्निकल में भर सकते हो। अब चलो ये भी नहीं है, एक और पोस्ट है क्लर्क या स्टोर कीपर का पोस्ट है। ये दोस्तों टेन प्लस टू है, इसमें साठ परसेंट मार्क्स यानी फर्स्ट डिवीजन, पचास परसेंट हर एक सब्जेक्ट में होना चाहिए। ये भी नहीं है। चलो एक और पोस्ट बताता हूँ, ये ट्रेड्समैन का आठवीं या दसवीं पास, आठवीं का सर्टिफिकेट नहीं तो दसवीं का लगा सकते हो, ठीक है। तो ये दोस्तों तैंतीस परसेंट हर एक सब्जेक्ट में बस पास मांग रहा है, समझ लो हर सब्जेक्ट में पास हो, अप्लाई करो ट्रेड्समैन का, तो अच्छा खासा वैकेंसी है। और सबसे ज़्यादा बच्चे अप्लाई करते हैं इस पोस्ट के लिए जीडी वाला, ये जो पोस्ट आप देख रहे हो ना एक नंबर, जीडी में सबसे ज़्यादा बच्चे अप्लाई करेंगे। उसके बाद दो नंबर पे ये है आपका ट्रेड्समैन, तीन नंबर पर आपका क्लर्क या स्टोर कीपर, और चार नंबर पर आपका टेक्निकल, ये वाला पोस्ट। इसमें से दोस्तों साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस साल तक एज मांगता है। जो यंग जनरेशन के बच्चे हैं जिनका अभी अभी एज हुआ है, क्योंकि इसमें बहुत कम कंपटीशन है, क्योंकि एज भैया साढ़े सत्रह से इक्कीस, अब समझ लो साढ़े सत्रह से इक्कीस साल का एज है, यानी साढ़े तीन साल का बीस के ले रहा है। तो बहुत सारे जो बच्चे वीडियो देखते हैं उनका तो ऑलरेडी एज खत्म है, मतलब बाईस साल, तेईस साल, चौबीस साल, तो कंपटीशन कम नहीं होगा। आप ही सोचो, आपका अगर एज है तो अप्लाई करो। सीमित बच्चे इसमें फॉर्म भरेंगे और पहले एग्जाम में तो सीमित बच्चे पास करेंगे। ढाई सौ रुपये फी आपका लगेगा अप्लाई करने का। सोलह फरवरी से दोस्तों स्टार्ट है, लास्ट डेट के इंतजार मत कीजिएगा, सर्वर स्लो हो जाएगा। सत्रह मार्च तक है, आपको मान के चलना है दस मार्च तक ही है, ठीक है, क्योंकि लास्ट में भैया सात दिन सर्वर प्रॉब्लम करने लगता है, ये है। अब इसका सिलेबस मैं बता देता हूँ, ठीक है, इसका सिलेबस हर पोस्ट के लिए अलग अलग है, वो देख लो आप।
तो अगर आप जीडी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो ना तो इसमें हंड्रेड क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। और पासिंग मार्क थर्टी फाइव होता है, लेकिन आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्वेश्चन करने की ज़रूरत है, क्योंकि मिनिमम से आपका काम चलने वाला नहीं है और एक घंटे का आपका समय दिया जाता है, ठीक है। जीके से दोस्तों पंद्रह क्वेश्चन होता है तीस मार्क्स का, ठीक है। जनरल साइंस से पंद्रह क्वेश्चन तीस मार्क्स हो गया, मैथ से पंद्रह क्वेश्चन तीस मार्क्स हो गया, और रीजनिंग से पाँच क्वेश्चन पूछा जाता है दस मार्क्स का, यानी एक क्वेश्चन दो नंबर का होता है। टोटल दो सौ पचास क्वेश्चन हो गया सौ मार्क्स का, ठीक है। थर्टी फाइव पासिंग मार्क्स होता है, इससे आपका काम नहीं चलने वाला, ज़्यादा से ज़्यादा आपको मार्क्स गेन करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों टेक्निकल पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करते हो ना, इसमें आपका जीके से दस क्वेश्चन होता है चालीस मार्क्स का, यानी एक क्वेश्चन चार नंबर का हो जाता है। मैथ से पंद्रह क्वेश्चन साठ मार्क्स, फिजिक्स आपका हो गया पंद्रह क्वेश्चन, केमिस्ट्री दस, टोटल पचास क्वेश्चन मिला के पूछा जाता है दो सौ मार्क्स का, क्योंकि एक क्वेश्चन चार नंबर का है। पासिंग मार्क मिनिमम अस्सी, अस्सी से आपका काम नहीं होगा, ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लेने की कोशिश करना है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर अग्निवीर क्लर्क और स्टोर कीपर का पैटर्न देख लीजिए। जनरल नॉलेज से पाँच क्वेश्चन है बीस मार्क्स का, आपका साइंस से पाँच क्वेश्चन बीस, बीस मार्क्स का, मैथ दस क्वेश्चन है, कंप्यूटर पाँच और दोस्तों इंग्लिश पाँच, टोटल आपका दो सौ मार्क्स हो गया, क्योंकि दोस्तों एक क्वेश्चन चार नंबर का है, ठीक है। दोस्तों अब देखिए रनिंग कितना होगा, 1.6 किलोमीटर का रनिंग होता है दोस्तों, ठीक है। फुल डिटेल्स वीडियो ऑलरेडी हमने बना रखा है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, चेक कर लीजिएगा वहाँ से, ठीक है। देखिए अगर आपका पाँच मिनट तीस सेकंड के अंदर रनिंग होता है तो साठ मार्क्स मिलता है, ग्रुप ए में आप आते हो। ग्रुप बी के लिए दोस्तों आपका पाँच इकतीस से लेकर पाँच पैंतालीस के बीच में आते हो, अड़तालीस मार्क्स। आपको कोशिश करना है पाँच तीस से पहले रनिंग करने का, ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स मिल सके। बाकी आपका यहाँ पर बीम्स का पुलअप जिसको बोलते हैं उसमें आपका मार्क्स है, यहाँ पर आप लोग देख भी सकते हो, दस करोगे चालीस, उसके बाद तैंतीस, सत्ताईस, इक्कीस, सोलह, ये है। बाकी आपका नौ फीट का डैश होता है और जिग जैग बैलेंस होता है, बस ये क्वालिफाई नेचर का होता है। ये दोस्तों आपको बताना था, फुल डिटेल्स ऑलरेडी हमने बना रखा है।
देखिए दोस्तों सिलेबस देख लिया, हर पोस्ट के लिए अलग अलग सिलेबस था। तो ये तीन वैकेंसियां, यही नहीं, ये तो तीन वैकेंसियां होंगी, इसके अलावा भी बहुत सारा वैकेंसी निकला हुआ है, वो भी मैं छोटा थोड़ा आपको फटाफट बता देता हूँ। ये तो तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट वैकेंसियां हैं। एक दोस्तों अभी आप वीडियो देख रहे हैं ना, चौबीस तारीख तक मैं यहाँ पर आपको बताता हूँ, ठीक है, चौबीस फेब तक, फरवरी तक आपका एसएससी एमटीएस हवलदार का डेट बढ़ गया, उसमें भी फॉर्म आप लोग अप्लाई कर सकते हो। उसमें बारह हज़ार से ज़्यादा पोस्ट पे वैकेंसी है, उसमें भी अगर लास्ट डेट में आपका रह गया है तो फॉर्म जरूर भर दीजिएगा। इंपॉर्टेंट सूचना था, हमने सोचा चलो आपको बता दूं। बाकी ये तो अभी जस्ट स्टार्ट ही हुआ है, इसको तो आपको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। और दोस्तों कोई सवाल हो, कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा, और हर महीने ऐसा वीडियो आएगा और आपको बताएंगे भैया उस महीने का कौन-कौन सा वैकेंसी आ रहा है, ठीक है। चलिए दोस्तों फिलहाल बस वीडियो में इतना ही रखते हैं। कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। धन्यवाद।